नगर निगम धर्मशाला के वार्ड नंबर तेरह व चौदह में भूमिहीनों को मकान निर्माण हेतु भूमि अलॉट करने व धोबीघाट नाले में डंगे के निर्माण की मांग को लेकर धर्मशाला के लोगों ने डीसी Kangra को ज्ञापन सौंपा है। इस दौरान प्रदेश भाजपा महिला मोर्चा सचिव गायत्री कपूर व स्थानीय लोग मौजूद रहे।
आज दाड़ी तेरह और चौदह नंबर वार्ड के जो निवासी है, जिन्होंने जो पचास साठ सालों से वहाँ रह रहे हैं, कुछ भूमि है जो फॉरेस्ट या श्यामलात थी, उसमें वो पचास साठ सालों के करीब से लगभग रह रहे थे। उनकी सबकी वो जो थी, उन्होंने विनम्र निवेदन किया था, सरकार से आए थे ज्ञापन देने डीसी के थ्रू कि वो जहाँ पर रह रहे हैं वो जगह जो है वो उनके नाम कर दी जाए, क्योंकि जो उनकी पीड़ा है वो आज उन्होंने अपने डीसी साहब के समक्ष रखी है और गुहार लगाई है कि उनको जयराम सरकार से बहुत सारी उम्मीदें हैं, क्योंकि जयराम सरकार ही ऐसी एक सरकार है क्योंकि वो हर गरीबों के हित के लिए सोच रही हैं और इनको पूरी उम्मीद है कि मोदी जी का सपना और जयराम जी का सपना कि हर गरीबों को अपना घर हो। आज ये बहुत बड़ बहुत ही सालों से ये पीड़ा में हैं। वहाँ पार्षद जो है लगभग पच्चीस साल से जो है वो कांग्रेस का पार्षद है और इन सब का ये कहना था कि वहाँ पर जो है वो पार्शलिटी की जाती है, जो अभी तक हमने देखे भी नहीं है लोग, उनको जो है वो अलॉटमेंट की गई है। और जब हम जाते हैं तो हम हमें जो है किसी न किसी बहाने से जो है वहाँ से वो टरका दिया जाता है या हमारे जो मामले जो फाइलें बनाई हुई है वो लंबित पड़ी हुई है और वो किसी न किसी तरीके से हमें हर बार जो पंद्रह बीस सालों से लटकाया हुआ उन्होंने। तो आज इन्होंने विधायक की से भी बात की थी, विधायक जी ने हमारी ड्यूटी लगाई थी, हम कार्यकर्ता के रूप में भी काम कर रहे हैं और विधायक जी से मिले हैं, विधायक जी ने भी इनको आश्वासन दिया था, डीसी साहब जी से भी बात की है और जयराम जी सरकार से जो इन्होंने पीड़ा रखी है वो मैं एक वहाँ की निवासी होने के नाते जो मैं पीड़ा समझ रही हूँ क्योंकि इनकी इन्होंने जो जमा पूंजी थी इनकी सारी वो उन घरों में लगा दी है, उस जगह में लगा दी है। कई बच्चे जो हैं जो और जो कई माताएं जो हैं आज वो अपने जो रोजी रोटी है उनकी जो आज कहीं दिहाड़ी लगा रहे हैं वो सारे दिहाड़ी को छोड़कर हर घर से एक बंदा आया था। लगभग 120 फैमिली ऐसी हैं जो इस जो ये इस दुविधा में है कि पता नहीं कब जो है वो हमें इस इस जगह से जो है वो निकाल दिया जाएगा और हम जो है बेघर हो जाएंगे। तो मैं हम हम सबने जो है वो आश्वासन दिया है और जो जो हमारी सरकार है जयराम जयराम जी की सरकार है वो पक्का हर हालत में जो इनकी जो ये गुहार है वो उसको सुनेगी और इनके लिए जो है इनके जो बसेरे हैं वो पक्का जो है वो पक्का हर हालत में इनके नाम होंगे।
सिटी चैनल के लिए धर्मशाला से Nripjeet Nippy की रिपोर्ट।